हाय गाइस, कैसे आप सभी? होप सब अच्छे से होंगे। सबका वेलकम है गाइस मेरे चैनल पे StepForVisa पे। आज गाइस कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में बात करनी है आप लोग सबसे। जैसा कि आप स्क्रीन पे मेरे टाइटल्स जो मैंने मेंशन किए हुए हैं उसको समझ जाइए क्या चीज़ के बारे में डिस्कस होगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जो भी पर्सन Croatia के लिए अभी सोच रहे हैं, जिन्होंने फ़ाइल लगाना है या फ़ाइल के लिए सोच रहे हैं, जिन्होंने वर्क परमिट अप्लाई किया हुआ है Croatia के लिए, चाहे ज़ैग्रेब से किसी भी सिटी से जो इंतज़ार कर रहे हैं, तो उन सब के लिए गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। तो वीडियो को पूरा ध्यान से एंड तक पूरा सुनिएगा। सबका सबसे पहले तो वेलकम है मेरे चैनल पे, और जो फर्स्ट टाइम आ रहे हैं काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और वीडियो को गाइस लाइक शेयर ज़रूर करें ताकि सबकी हेल्प हो सके, सब इस, इस इंफॉर्मेशन को जान सके, समझ सके कि ये भी चीज़ है। तो सबके पास से इम्पॉर्टेंट अपडेट पहुंचनी चाहिए। StepForVisa सिर्फ यूट्यूब के माध्यम से आपके साथ जुड़ा हुआ है, बट आप जो मेरे वीडियोस देखते हैं आपका कर्तव्य है कि ये वीडियो औरों तक पहुंचाएं और सबके पास ताकि ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे। तो चलिए वीडियो गाइस स्टार्ट करते हैं डिटेल में। सबसे पहले तो गाइस आप सबको जो भी ये वीडियो देख रहे हैं एक चीज़ क्लियर कर दूं मैं, जब भी आपका वर्क परमिट आता है, चाहे वो असली है चाहे वो नकली है, आपको उसकी पहचान नहीं रहती। और VFS में जब भी आप सबमिशन के लिए जाएंगे आपको उस टाइम पे ये नहीं बताया जाएगा कि आप जो वर्क परमिट सबमिट करने जा रहे हैं वो असली है या नकली। VFS किसी भी VFS में सबमिट करेंगे तो वहाँ पे आपको ये चीज़ नहीं बताई जाएगी और आपकी फ़ाइल बस जमा हो जाएगी। ओके, आपका वर्क परमिट असली भी हो सकता है उस टाइम पे और नकली भी हो सकता है, और आपको उसकी कई बार पहचान नहीं होती, ठीक है। और VFS आपको ये चीज़ नहीं बताएगा कि आप जो वर्क परमिट सबमिट करने जा रहे हैं उनके पास जो फाइल आपने बनाई हुई है सब, जिसमें डॉक्यूमेंट्स लगाए हैं आपने, visa form, travel insurance, submit ticket, okay, PCC, everything, तो वर्क परमिट जो असली है नकली VFS नहीं बताएगा। और वो कौन बताता है? सिर्फ high commission, Croatia high commission आपको वो चीज़ बता सकता है। ओके, VFS का काम है सबमिशन का। ओके, डॉक्यूमेंट चाहे वो आपकी इंश्योरेंस ही क्यों ना हो, वो भी चाहे नकली ही क्यों ना हो, ओके, वो भी सबमिट हो जाएगी। पीसीसी नकली ही क्यों ना हो, वो भी सबमिट हो जाएगी।
ओके, ऐसा नहीं है, आपको वहाँ पे नहीं बताया जाएगा डॉक्यूमेंट्स सही हैं या गलत हैं। ये सारा जो होता है वेरिफिकेशन का काम वो होता है हाई कमीशन का, जो VFS से फ़ाइल डाली एम्बेसी जाती है या आप किसी भी कंट्री में सबमिट करते हो तो एम्बेसी में जाती है, तो वो इस चीज़ को देखते हैं, पीसीसी, इंश्योरेंस, आपका वर्क परमिट, सभी डॉक्यूमेंट्स की जांच होती है कि वो सही है या गलत। सिर्फ हाई कमीशन VFS में नहीं पता लगेगा। एक चीज़ तो आपको मैंने ये क्लियर कर दी। दूसरी बात, अभी भी मार्केट में जो है नकली वर्क परमिट लोगों को दिए जा रहे हैं। इतना ही नहीं, ऑफर लेटर, कॉन्ट्रैक्ट लेटर भी खुद से बनाए जा रहे हैं या पुराने ऑफर कॉन्ट्रैक्ट लेटर को एडिट कर करके उसमें नाम बदल बदल के लोगों को बांटे जा रहे हैं। अभी भी ये काम धड़ल्ले से चल रहा है एजेंट की तरफ से। इतना ही नहीं, एजेंटों की तरफ से इसके लिए भारी भरकम रकम की वसूली भी की जा रही है। StepForVisa के पास ऐसे कई मामले आ रहे हैं और पहले भी आए हैं। तो StepForVisa आपका अपना चैनल है, तो मेरा ये कर्तव्य है कि आपको इस चीज़ से, इस फ्रॉड से बचाना। इस इंफॉर्मेशन के ज़रिए मुझे है कि जो लोग इस चीज़ का शिकार बन रहे हैं या बनने वाले हैं, ओके, तो वो चीज़ थोड़ा संभल जाएं और इन कागजात को बिना वेरीफाई किए, चाहे वो आपका वर्क परमिट हो, कॉन्ट्रैक्ट लेटर हो, ऑफर लेटर हो, ओके, बिना वेरीफाई किए VFS में कतई ही सबमिशन ना करें, नहीं तो आपको रिफ्यूज़ल का सामना करना पड़ सकता है। अब तो हद ही हो गई एजेंटों की तरफ से, अब मानेंगे नहीं। अब गारंटी लेटर जो VFS में आप सबमिशन करते हैं फाइल, जिसमें कई पर्सन, कई कंपनीज गारंटी लेटर और अकोमोडेशन लेटर भी देती हैं, उसका भी जो है जालसाजी होने लग गई है। गारंटी लेटर और अकोमोडेशन लेटर भी फेक, नकली तैयार किए जाने लग गए हैं और मासूम लोगों से खिलवाड़ किया जा रहा है। ओके, और नकली कागजात बांट बांट कर, चाहे वो वर्क परमिट हो या कैसे, पचास हज़ार से लेके एक लाख तक की वसूली की जा रही है, जो कि बिल्कुल ही निंदनीय है। और इस चीज़ का StepForVisa पूरी तरह से खंडन करता है।
लोगों को खुद ही जागरूक होना होगा, जो भी Croatia के लिए किसी भी कंट्री के लिए इमिग्रेशन के लिए इंटरेस्टेड हैं तो खुद सबसे पहले जागरूक हो जाइए, इस चीज़ से बचें। अभी भी आज की डेट में Croatia का जो Visa रेट है अभी भी अच्छा है, सक्सेस रेट अभी भी उत्तम है, तो ऐसा नहीं है। बातचीत ऐसे क्यों हो रहा है, जो कुछ केसेस आते हैं रिफ्यूज़ल के, ऐसे क्यों होते हैं? वो होते हैं नकली कागजात के कारण। सबसे पहले पहले ऐसा नहीं था, अब ज़्यादा ऐसे मामले आ रहे हैं जब से Croatia शेंगेन में आया है, तब से ये चीज़ हो रही है। वैसे थोड़ा सा और ज़्यादा एहतियात बरत रही है। जो असली कागजात होते हैं, सब कुछ असली होता है, उस पर भी समय लग रहा है। क्यों सबमिशन को अभी 120 दिन, 130, 140 इतना टाइम क्यों लग रहा है? क्यों ऐसे समय लग रहा है हाई कमीशन को अपना फैसला देने में? इसी कारण, बिकॉज बहुत से ऐसे मामले हैं जो नकली हैं, पीसीसी तक नकली सबमिट हो रही है, ट्रैवल इंश्योरेंस नकली सबमिट हो रहा है, बहुत सी ऐसी चीज़ से हो रही हैं जिसमें एम्बेसी को वक्त लग जाता है। और कुछ ऐसे इतनी बारीकी से तैयार किए जाते हैं कागजात कि पहचान करना तक मुश्किल हो जाता है कि वो असली है या नकली। तो अगर आपको भी कभी भी किसी वक्त contract offer letter, work permit पे संदेह हो, आपकी पीसीसी पे संदेह हो, ट्रैवल इंश्योरेंस पे संदेह हो, StepForVisa को आप संपर्क कर सकते हैं और आप इस फ्रॉड से बच सकते हैं। और अभी कुछ पर्सन्स तो ऐसे हैं जो कि महीनों महीनों से वर्क परमिट की इंतज़ार कर रहे हैं, उनका अप्लाई हुआ हुआ है, बट ऐसा नहीं है। कुछ एक बात यहाँ हो रही है कुछ एक एजेंट्स की, सबकी नहीं। कुछ एक एजेंट्स की तरफ से उनको बस ये कहा जा रहा है वर्क परमिट आ जाएगा और इतने महीने हो रहे हैं, बट अभी तक वर्क परमिट्स कभी मोस्टली पर्सन्स का, कई पर्सन्स का जो आया ही नहीं। तो जिन लोगों ने भी वर्क परमिट अप्लाई किया हुआ है, अपना सबमिशन स्लिप एजेंट्स से मांगे और देखिए आपका वर्क परमिट कब अप्लाई हुआ, कैसे है, ताकि आप भी अलर्ट हो जाइए इस चीज़ से। ओके, तो आपको गाइस वीडियो कैसा लगा अपनी राय StepForVisa के साथ ज़रूर शेयर करें। और मेरा Instagram है StepForVisa, आप मुझसे वहाँ पर भी फॉलो करें और मेरे से आप कांटेक्ट कर सकते हैं, अपनी राय दे सकते हैं। और मेरा Telegram है स्टेप फोर न्यूमेरिकल फोर है और वी एस, और मेरा ईमेल है step four visa at Gmail dot com. StepForVisa की भी सर्विसेज हैं, अगर आप भी StepForVisa के साथ जुड़ना चाहते हैं, सर्विसेज लेना चाहते हैं, मेरे यूट्यूब पेज पे आप देख सकते हैं मेरा क्या क्या सर्विसेज हैं। और मेरे इंस्टा पेज पे भी StepForVisa पे प्रोफाइल में आप चेक कर सकते हैं StepForVisa क्या सर्विस प्रोवाइड करता है। तो वीडियो कैसी लगी अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें और वीडियो को गाइस आगे शेयर जरूर करें। Thank you so much.